देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये आज का पेपर का है। और चलिए जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती से रिलेटेड यहाँ पे क्या दिया हुआ है आपको पढ़ के सुनाते हैं। तो यहाँ पे हेडिंग सबसे पहले देख सकते हैं कि विषयवार आरक्षण में उलझी जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती मेरिट। देख सकते हैं, चलिए आपको यहाँ पे पूरा पढ़ के सुनाते हैं एक्चुअल में ये दिया क्या हुआ इसमें। तो उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी ने जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती परीक्षा कराने के बाद सफल अभ्यर्थियों की सूची तैयार कर ली है। चयन के लिए सफल अभ्यर्थियों की मेरिट शैक्षिक गुणांक और परीक्षा के अंक के आधार पर बेसिक शिक्षा निदेशालय से तैयार की जाएगी। अधियाचन पर विषय और आरक्षण के मुताबिक नियुक्ति देने के लिए विवरण जुटाया जा रहा है, क्योंकि गड़बड़ी पर भर्ती कोर्ट में अटक सकती है। ऐसे ही, ऐसे में जल्द चयन और नियुक्ति पाने की सोच रहे अभ्यर्थियों को इंतजार करना पड़ सकता है। उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी ने एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती परीक्षा 17 अक्टूबर को कराकर 15 नवंबर को परिणाम घोषित किया। इसमें सहायक अध्यापक पद पर पैंतालीस हज़ार दो सौ सत्तावन और प्रधानाध्यापक पद पर 1722 अभ्यर्थी सफल हुए। इसकी सूची पीएनपी ने तैयार कर ली है। इस सूची से अब बेसिक शिक्षा निदेशक के स्तर से सहायक अध्यापक के 1504 और प्रधानाध्यापक के 390 पदों पर चयन मेरिट के आधार पर किया जाना है। अधियाचन में दिए गए रिक्त पदों पर विषयवार और आरक्षणवार चयन किया जाना है। बेसिक शिक्षा परिषद के किस विद्यालय में किस आरक्षण श्रेणी में किस विषय का पद रिक्त है, इसका विवरण फिर से जुटाया जा रहा है। इसके बाद ही नियुक्ति की प्रक्रिया हो सकती है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये पेपर का न्यूज़ था, ये आज ही का है। तो चलिए यहाँ पे फ्रेंड्स जितने भी सारे जूनियर हाई स्कूल का जो सूची है, यानी कि जो लिस्ट है यूपी में, जो कि जूनियर हाई स्कूल के अंतर्गत आते हैं, और यहाँ पे आप लोग को हम डिस्ट्रिक्ट वाइज बताने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कि एक डिस्ट्रिक्ट में जो है कितने सारे यहाँ पे स्कूल हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए डिस्ट्रिक्ट आगरा के लिए जो यहाँ पे आपका स्कूल, जो टोटल स्कूल है, यहाँ पे आप नीचे देखिए फ्रेंड्स टोटल जो स्कूल है 61 यहाँ पे है, जो कि आगरा में जो है जूनियर एडेड स्कूल जो है 61 है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए जो जिला मथुरा जो है इसमें आपका टोटल कितना एडेड स्कूल है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स नीचे पे यहाँ पे देखिए आपको यहाँ लास्ट पे देखना है 25 स्कूल, ये तो आपका सीरियल नंबर है। यहाँ पे देखना है कि टोटल जो है एक डिस्ट्रिक्ट में कितना सारा यहाँ पे जूनियर एडेड स्कूल है, तो यहाँ पे 25 है। हालांकि फ्रेंड्स इसमें ये जो लिस्ट है इसमें बहुत सारा इसमें हाई स्कूल भी ऐड किया गया है, जूनियर एडेड के साथ यहाँ पे हायर एडेड भी है। तो चलिए यहाँ पे देखिए आप डिस्ट्रिक्ट फिरोजाबाद में देखिए आपका यहाँ पे कितना जो है सो, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जो, जो मथुरा जो है इसमें टोटल जो है 41 है यहाँ पे। अब यहाँ पे मैनपुरी में जो है आपका यहाँ पे मैनपुरी जो डिस्ट्रिक्ट है इसमें आपका 31 टोटल जूनियर एडेड स्कूल है। और यहाँ पे अलीगढ़ में आप बात करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे अलीगढ़ में आपका 33 है। और उसके बाद यहाँ पे अगर डिस्ट्रिक्ट एटा का बात करें यहाँ पे तो टोटल आपका इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे 41 है। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आप। उसके बाद जनपद जो है यहाँ पे हाथरस जो है, यानी कि डिस्ट्रिक्ट हाथरस जो है, यहाँ पे आपका टोटल जो है 19 है। उसके बाद यहाँ पे कासगंज जो है इसमें आपका जो जूनियर एडेड स्कूल है टोटल 31 है। आजमगढ़ में जो आपका एडेड स्कूल है यहाँ पे आपका देख सकते हैं नीचे आजमगढ़ में भी देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे अच्छा खासा ये इसमें जूनियर एडेड स्कूल है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अभी तक जो टोटल जो है सबसे ज़्यादा अगर बोल सकते हैं जो जूनियर एडेड स्कूल है वो आजमगढ़ में यहाँ पे देख सकते हैं 117 यहाँ पे स्कूल है टोटल इसके अंतर्गत। उसके बाद यहाँ पे जनपद बलिया यानी कि डिस्ट्रिक्ट बलिया जो है इसके अंतर्गत जो है यहाँ पे देख सकते हैं जो टोटल यहाँ पे इसके अंदर भी अच्छा खासा स्कूल है फ्रेंड्स, यहाँ पे इसके अंदर 90 जूनियर एडेड स्कूल है। उसके बाद जनपद मऊ के अंदर यहाँ पे देख सकते हैं इसके अंदर भी देखिए अच्छा खासा इसमें भी जूनियर एडेड स्कूल है 95 इसमें है। और इसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट बरेली है, इसमें आप देखिए टोटल जो यहाँ पे 25 है। उसके बाद यहाँ पे, यहाँ पे पीलीभीत में जो है यहाँ पे टोटल आपका जो है 12 है। उसके बाद यहाँ पे बदायूं का बात करें यहाँ पे तो बदायूं में टोटल आपका यहाँ पे 30 है। उसके बाद शाहजहाँपुर में इसमें आपका टोटल जो है फ्रेंड्स 36 यहाँ पे जूनियर एडेड स्कूल है। उसके बाद यहाँ पे बस्ती का अगर बात करें तो यहाँ पे बस्ती में आपका टोटल 64 यहाँ पे है। उसके बाद सिद्धार्थनगर में आपका जो है वो 18 स्कूल है यहाँ पे। उसके बाद संत कबीर नगर है, इसमें आपका 34 जूनियर एडेड स्कूल है। उसके बाद चित्रकूट में आपका यहाँ पे देख सकते हैं टोटल यहाँ पे 13 है। उसके बाद महोबा में आपका 10 है, हमीरपुर में आपका यहाँ पे 20 है। उसके बाद बादा में आपका यहाँ पे 23 है। उसके बाद यहाँ पे गोंडा का अगर बात करें तो गोंडा में यहाँ पे आप देख सकते हैं 28 है। उसके बाद बलरामपुर में आपका जो टोटल जूनियर एडेड स्कूल है वो 12 है। उसके बाद श्रावस्ती में आपका 8 है। उसके बाद बहराइच में यहाँ पे आपका जो है 17 है। उसके बाद फैज़ाबाद में आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे 42 है। उसके बाद सुल्तानपुर में आपका जो टोटल है 55 है। उसके बाद अमेठी में अगर यहाँ पे बात करें जो जूनियर एडेड स्कूल है वो 33 है। उसके बाद अंबेडकर नगर में जो है आपका यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे अंबेडकर नगर में भी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसमें भी अच्छा खासा आपका स्कूल है, 81 टोटल इसमें है। उसके बाद बाराबंकी में आपका देख सकते हैं इसमें कितना 24 है आपका। उसके बाद गोरखपुर जो है, गोरखपुर में आपका फ्रेंड्स यहाँ पे इसमें भी देखिए ये भी अच्छा खासा बड़ा जिला है, इसमें भी 84 आपका यहाँ पे जूनियर एडेड स्कूल। उसके बाद महाराजगंज में आपका देख लीजिए यहाँ पे 45 है फ्रेंड्स। उसके बाद देवरिया में आपका सेवेंटी वन है। उसके बाद कुशीनगर में आपका देख सकते हैं, कुशीनगर में आपका टोटल फिफ्टी फोर है और झांसी में आपका यहाँ पे ट्वेंटी थ्री है। उसके बाद जालौन में आपका यहाँ पे फोर्टी है। फ्रेंड्स वीडियो थोड़ा सा हम जल्दी जल्दी दिखा रहे हैं इसलिए क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो थोड़ा आप पॉज करके देख सकते हैं कौन डिस्ट्रिक्ट में कितना स्कूल है, सो इसलिए वीडियो लंबा हो जाएगा, इसके चलते हम थोड़ा सा फास्ट कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे ललितपुर में आप देख सकते हैं total two junior aided school है। उसके बाद कन्नौज में यहाँ पे आप देख सकते हैं, कन्नौज में भी अच्छा खासा है, थर्टी नाइन है टोटल। उसके बाद यहाँ पे औरैया में एक, यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल जो औरैया में है ये फिफ्टी सेवन है आपका। उसके बाद यहाँ पे इटावा का अगर बात करें तो इटावा में आपका फोर्टी सेवन है। उसके बाद कानपुर देहात जो है इसमें आपका कितना है आप देख सकते हैं ट्वेंटी एट है। उसके बाद एक कानपुर नगर जो है उसमें आपका सिक्सटी फाइव है। उसके बाद फर्रुखाबाद में देख सकते हैं टोटल आपका जो जूनियर एडेड स्कूल है फ्रेंड्स ये यहाँ पे आपका फिफ्टी है। उसके बाद मेरठ में आपका फिफ्टी सिक्स है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद बुलंदशहर में आपका जो है फोर्टी फोर है। उसके बाद गाजियाबाद में आपका जो टोटल जूनियर एडेड स्कूल है ट्वेंटी फोर है। उसके बाद हापुड़, हापुड़ में सिक्सटीन है। गौतम बुद्ध नगर में आपका यहाँ पे टेन है। उसके बाद बागपत में आपका जो है ट्वेंटी थ्री है। मिर्जापुर में आपका ट्वेंटी फोर है। उसके बाद भदोही में आपका नाइन है। सोनभद्र में चार है। मुरादाबाद में आपका यहाँ पे थर्टी फोर है। उसके बाद रामपुर यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वेंटी है। उसके बाद बिजनौर में यहाँ पे आपका ट्वेंटी एट है, ट्वेंटी सॉरी फ्रेंड्स यहाँ पे बिजनौर में आपका यहाँ पे टोटल फिफ्टी सिक्स है। उसके बाद अमरोहा में आपका सेवनटीन है। उसके बाद संभल में थ्री यहाँ पे देख सकते हैं संभल में आपका सेवनटीन है। उसके बाद प्रयागराज में आपका जो टोटल यहाँ पे जूनियर एडेड स्कूल है, प्रयागराज में भी अच्छा खासा है फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं इसमें भी आपका अच्छा खासा है, यानी कि वन हंड्रेड सिक्स इसमें टोटल जूनियर एडेड स्कूल है। उसके बाद फतेहपुर में आप देख सकते हैं, फतेहपुर में टोटल आपका यहाँ पे फिफ्टी जो है जूनियर एडेड स्कूल है। उसके बाद प्रतापगढ़ में आपका एटी थ्री है। उसके बाद कौशाम्बी में जो है आपका यहाँ पे ट्वेंटी सेवन, उसके बाद सहारनपुर में आपका यहाँ पे जो है थर्टी नाइन है। मुजफ्फरनगर में आपका यहाँ पे जो टोटल जूनियर एडेड स्कूल है वो फोर्टी वन है। उसके बाद शामली में आपका सेवनटीन है। वाराणसी में आपका, वाराणसी में भी देख सकते हैं फ्रेंड्स आपका यहाँ पे अच्छा खासा जूनियर एडेड स्कूल है, सेवेंटी थ्री टोटल स्कूल है इसमें वाराणसी में। जौनपुर में आपका देख सकते हैं, जौनपुर में भी अच्छा खासा है क्योंकि ये भी काफ़ी बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, तो इसमें भी देख सकते हैं one hundred nine total junior aided school है। उसके बाद चंदौली में आप देख सकते हैं फोर्टी है। उसके बाद गाजीपुर में गाजीपुर में आपका यहाँ फ्रेंड्स कितना और नीचे थोड़ा सा कर लेते हैं, 73 टोटल इसमें जूनियर एडेड स्कूल है। उसके बाद लखनऊ का अगर बात करते हैं तो लखनऊ में आपका टोटल 41 है। उसके बाद लखीमपुर खीरी में आपका टोटल जूनियर एडेड स्कूल 19 है। उसके बाद हरदोई में, हरदोई में आपका 44 है। उसके बाद उन्नाव में आपका टोटल यहाँ पे 34 है। रायबरेली में आपका 39 है। सीतापुर में आपका फ्रेंड्स यहाँ पे, सीतापुर में आपका टोटल यहाँ पे 86 है फ्रेंड्स। और ये था आपका टोटल जो है यहाँ पे, आप इसका मतलब समझ सकते हैं। अगर टोटल स्कूल का अगर बात करें अगर यूपी में जो जूनियर एडेड लिस्ट के अंतर्गत हैं वो टोटल 3049 यहाँ पे स्कूल हैं टोटल यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये टोटल सीरियल यहाँ पे था, यहाँ पे देख सकते हैं। और ये आपका यहाँ पे स्कूल का यहाँ पे संख्या था, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे मैथ एंड साइंस कैंडिडेट्स के लिए, वो भी कैटेगरी वाइज बताने वाले हैं कि हर कैटेगरी का जो है वो क्या क्या कट ऑफ रहने वाला है। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक आप देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं जनरल कैंडिडेट्स के लिए। तो यहाँ पे फ्रेंड्स, यहाँ पे फ्रेंड्स आपका जो जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ रहेगा आपका यहाँ पे 75 टू 79 के बीच में आपका कट ऑफ रहने वाला है यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए। अब यहाँ पे बात करते हैं ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के लिए, तो इसका जो कट ऑफ आपका रहने वाला है वो 72 से 74 के बीच में रहने वाला है। उसके बाद यहाँ पे अगर बात करते हैं ओबीसी का, तो ओबीसी का जो कट ऑफ आप फ्रेंड्स आपका यहाँ पे 70 से लेकर यहाँ 72 के बीच में आपका रहने वाला है। अब चलिए यहाँ पे बात करते हैं एससी एंड एसटी के लिए। तो यहाँ पे एससी का जो कट ऑफ रहने वाला है फ्रेंड्स यहाँ पे, तो ये 65 से लेके यहाँ पे 70 के बीच में रहने वाला है। और यहाँ पे एसटी का अगर बात करें तो 63 से लेके 65 के बीच में रहने वाला है। और यहाँ पे पीएच कैंडिडेट्स के लिए अगर बात करें फ्रेंड्स तो यहाँ पे 66 से लेके 68 के बीच में आप लोगों का कट ऑफ रहने वाला है यहाँ पे पीएच कैंडिडेट के लिए। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पे इंग्लिश हिंदी के लिए। तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए जो कट ऑफ रहेगा फ्रेंड्स आपका, यहाँ पे हिंदी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे 72 से लेके यहाँ पे 75 के बीच में रहेगा। ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे 70 से लेके 72 के बीच में रहने वाला है। उसके बाद यहाँ अगर बात करते हैं ओबीसी के लिए तो 68 से लेके 72 के बीच में रहने वाला है। अब यहाँ पे अगर बात करते हैं एससी के लिए तो यहाँ पे 67 से लेके आपका 69 के बीच में रहने वाला है। और एसटी का अगर यहाँ पे बात करें फ्रेंड्स तो यहाँ पे 64 से लेके 67 के बीच में आपका रहने वाला है।
यहाँ पे फ्रेंड्स अगर पीएच कैंडिडेट्स के लिए अगर बात करें जो कट ऑफ है वो 66 से
यहाँ पे 69 के बीच में आपका कट ऑफ रहने वाला है, ये पीएच कैंडिडेट्स के लिए। अब चलिए बात करते हैं यहाँ पे इंग्लिश के लिए।
तो फ्रेंड्स इंग्लिश का कट ऑफ बताने से पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि इसमें जो आप लोग का जो कट ऑफ रहेगा हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत का, ये मोस्टली आप लोग का लगभग जो अप्रॉक्स है वो सेम रहने वाला है कट ऑफ आप लोग का। तो इसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहने वाला है, बस थोड़ा सा माइन्यूट डिफरेंस रहने वाला है। तो इसका भी लगभग सेम कट ऑफ ही रहने वाला है। जो जनरल कैंडिडेट्स के लिए जो कट ऑफ रहेगा आपका, इसमें भी आपका वही लगभग कट ऑफ रहेगा 72 से लेकर 75 के बीच में। ईडब्ल्यूएस के लिए 70 से लेकर 72 के बीच में। उसके बाद ओबीसी का अगर कट ऑफ का बात करें यहाँ पे तो 68 से लेकर यहाँ पे 72 के बीच में रहने वाला है। करते हैं एससी के लिए, तो एससी का जो कट ऑफ है इसमें भी आपका 67 से लेकर यहाँ पे 69 के बीच में रहेगा। एसटी के लिए अगर कट ऑफ बात करें यहाँ पे तो 64 से लेकर 67 रहेगा। और यहाँ पे पीएच कैंडिडेट्स के लिए अगर बात करें फ्रेंड्स तो यहाँ पे 66 से लेकर 69 के बीच में रहेगा कट ऑफ। और इसी तरह यहाँ पे संस्कृत का भी जो कट ऑफ रहने वाला है आपका, ये भी सेम ही रहने वाला, लगभग थोड़ा सा नंबर का डिफरेंस रहेगा यहाँ पे, ज़्यादा एक दो नंबर का डिफरेंस हो सकता है, उससे ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहने वाला है। यहाँ पे अगर जनरल कैंडिडेट्स का अगर बात करें कट ऑफ जो है वो यहाँ पे इसका भी लगभग वही रहने वाला है 72 से लेकर 75 के बीच में। और ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पे 70 से लेकर 72 के बीच में, और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 68 से 72 के बीच में। और एसटी एससी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे अगर बात करें कट ऑफ का फ्रेंड्स तो यहाँ पे 67 से लेकर 69 के बीच में, और एसटी का अगर यहाँ पे बात करें 64 से लेकर यहाँ पे 67 के बीच में रहने वाला है। और पीएच कैंडिडेट्स का यहाँ पे बात करें तो 66 से लेकर 69 के बीच में ये कट ऑफ आपका रहने वाला संस्कृत कैंडिडेट्स के लिए। तो ये हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत का जो कट ऑफ वो ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहने वाला, लगभग तीनों का सेम ही रहने वाला। अगर डिफरेंस होगा भी तो बहुत माइन्यूट डिफरेंस होगा ये तीनों का कट ऑफ में। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पे एसएसटी कैंडिडेट्स के लिए। तो यहाँ पे एसएसटी कैंडिडेट्स का अगर यहाँ पे बात करें कट ऑफ का फ्रेंड्स, तो सबसे पहले जनरल कैंडिडेट्स का अगर बात करते हैं तो इसका जो कट ऑफ रहने वाला है आपका 72 से लेके इसका भी 76 के बीच में रहने वाला है। और ईडब्ल्यूएस का कैंडिडेट्स का जो कट ऑफ है आपका 70 से लेके यहाँ पे 73 के बीच में रहने वाला है। और ओबीसी का यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे 69 से यहाँ पे 71 के बीच में कट ऑफ रहने वाला है। और यहाँ पे फ्रेंड्स बात करें एससी का तो आपका इसमें 67 से लेके 69 के बीच में रहने वाला है। और एसटी कैंडिडेट्स का अगर बात करें तो 64 से 67 के बीच में रहेगा। और पीएच कैंडिडेट्स का आपका यहाँ पे 66 से लेके 69 के बीच में रहने वाला है। और आपका यही सेफ स्कोर रहने वाला है फ्रेंड्स, इसमें ज़्यादा कोई अगर डिफरेंस बहुत माइन्यूट डिफरेंस रहेगा इसमें। और चलिए फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए तब तक के लिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।